440 वोल्ट का शौक 2017 सबसे बड़ी फिल्म सामने आई है 2017 का सबसे बड़ा बवाल, सनी दियोल, भनसाली, बिकिनी, सबसे धमाकेदार कौन, वहीं ट्रेलर के अलावा इस फिल्म की कास्ट भी बेहत शांदार है, जिसके चलते फिल्म को तारीफे मिल रही है, जहां एक तरफ दीपिका शाहिद को लोग देखते ही रह जहां एक तरफ दीपिका ने इस फिल्म के लिए सबसे ज्यादा चार्ज किया है, वहीं शाहिद की फीस रनवीर से कम है, वहीं इस फिल्म के सपोर्टिंग कास्ट की फीस भी कुछ कम नहीं है, आगे जाने इस फिल्म के लिए किस के चार्ज की कितनी भी इस सबसे ऊपर दी रणवीर सिंग वहीं पदमावती में सबसे महेंगे स्टार की लिस्ट में दूसरा नाम अभिनेता रणवीर सिंग है। रणवीर सिंग इस फिल्म में अलाउद्दीन खिलजी का किरदार निभा रहे हैं। फिल्म का ट्रेलर आउट होने के बाद उन्हीं की सबसे ज़्यादा तारी फ्रे हुई हैं। बतादे की रणवीर इस फिल्म के लिए आठ करोड चार्ज कर रहे हैं। शाहिद कपूर का तीसरा नंबर वही इस फिल्म में रवाल रतन सिंग का किरदार निभा रहे हैं। ट्रेलर आने के बाद सोशल मीडिया पर शाहिद भी खूब जाए रहे। वही इस फिल्म के लिए शाहिद ने महचे का रोड चार्ज किये हैं। जिम सरब फिल्म नीजा में विलेन का किरदार निभा कर सब को इंप्रेस करने वाले एक्टर जिम सरब भी इस फिल्म में नजर आने वाले हैं। वही इस फिल्म के लिए अदिती ने 85 लाग फीस ली है। शांदार सेट पदमावती के हाल ही में रिलीज हुए ट्रेलर की शुरुआत में ही फिल्म का शांदार सेट दिखाया जाता है। वही फिल्म के लिए ऐसे ही कई सेट डिडाइन किये गए हैं। जिन के लिए अंदाजन करोडों उपे खर्च किये गए हैं। आलिशान कॉस्ट्यूम और ज्वैलरी वहीं फिल्म में आपको अभिनेत्री दीपिका पद कोन आलिशान गहनों से सजी दिखेंगी ये गहने तनिश्ट के हैं वहीं इन पर भी कई करोड खर्च किये गए हैं फिल्म का बजट वहीं इन सब स्टार्स की भारी भरकम फीस के बाद आपको बजट के बारे में बताएंगे तो आप चौक ही जाएंगे सब कुछ मिला कर फिल्म का टोटल बजट एक छे करोड के उपर बताया जा रहा है फिल्म का ब्लॉकबस्टर होना तो तह है अब देखना ये होगा कि ये फिल्म कितनी कमाई करती है